हेलो दोस्तों, आप लोगों को एक अपडेट देने के लिए मैं ये एक छोटा सा अपडेट वाला वीडियो बना रहा हूँ। ये अपडेट आ रहा है Yamaha की तरफ से निकलकर। Yamaha ने रिसेंटली अपनी एक न्यू बाइक का ट्रेडमार्क रजिस्टर करवाया है जिसका नाम होने वाला है are to. ये काफ़ी जगह इंटरनेशनल मार्केट में काफ़ी शहर काफ़ी देशों में इसको अप्लाई किया गया है are to के नाम से, जैसा कि ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, यूरोप और फिलीपींस, इन चार इन चार इंटरनेशनल देशों में इसको अप्लाई किया गया है। ये are to एक आर सीरीज़ में दो सौ सीसी की बाइक होने वाली है। जैसा कि आर सीरीज़ में आपको R one, R one five, R three, R six, R seven देखने को मिलता है, बट अब are to भी इसमें ऐड किया जाएगा, जो कि ये दो सौ सीसी की बाइक होने वाली है। ये आर वन फाइव बेस पर ही आधारित होगी। इसमें आपको आर वन फाइव से थोड़ा सा ज़्यादा पावर देखने को मिलेगा और ज़्यादा टॉप स्पीड भी देखने को मिलने वाला है। और इसका जो डिज़ाइन होने वाला है वो आर थ्री और आर सेवन से इंस्पायर्ड होने वाला है। दोनों का कुछ आपको पार्ट्स इसमें और कुछ डिज़ाइन आपको सेम देखने में मिलने वाला है। Yamaha कंपनी एक नया इंजन बनाने वाली है। जैसा कि आप सभी को पता होगा कि आर वन जो फाइव है वो एक सौ पचपन सीसी की बाइक होती है, आर थ्री तीन सौ सीसी की, आर सिक्स छः सौ सीसी की, ऐसा ही करके है। बट इनके पास अभी दो सौ सीसी का कोई इंजन नहीं है। तो यहाँ पर जो Yamaha है वहाँ पर आपको दो सौ सीसी का नया इंजन बना रही है, जिसमें are to में इसको ऐड किया जाएगा। तो अब इस सेगमेंट में are to आने वाली है, जिससे आप Yamaha में दो सौ सीसी की भी बाइक देखने को मिलने वाली है। तो ये कुछ अपडेट अभी निकल कर सामने आ रहा है। वही इंडियन मार्केट में बात करें तो इंडियन मार्केट में अभी तक इसका कोई भी अपडेट नहीं है, अभी तक इसको ट्रेडमार्क में फिल नहीं किया गया है। हो सकता है आने वाले कुछ टाइम में शायद इसको भी इंडिया में लॉन्च किया जा सकता है, बट जब ये इंटरनेशनल मार्केट में लॉन्च होगी उसका मैं वीडियो बना के आप लोगों को अपडेट कर दूंगा। तो उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हैं। तो ऐसे ही बाइक रिलेटेड न्यूज़ अपडेट के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कीजिए, क्योंकि मैं यूट्यूब से पहले वहाँ पर अपडेट कर देता हूँ। और इसका भी अपडेट मैं करीबन दो तीन घंटे पहले वहाँ पर इंस्टाग्राम पर पोस्ट कर दिया था। तो चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में नए कंटेंट के साथ, तब तक के लिए राइड विथ बाइक।